साथियों, इस बार का जो हमारा प्रदर्शन रहा है, उसका इमानदर आकलन सिर्फ मेडल की संख्याजे संभव नहीं है। हमारे कितने खिलाडी इस बार नेक टू नेक कंपिट करते निजर आए। यह भी अपने आप में किसी मेडल से कम नहीं है। ठीक है कि 0.1 सेकंड, 0.1 सेंटिमेटर का फैसला रह गया होगा है। लेकिन उसे भी हम कवर कर लेंगे, यह मेरा आपके प्रति पूरा विश्वास है। मैं इसलिए भी उत्साहिद हूँ कि जो खेल हमारी ताकत रहे हैं। उनको तो हम मजबूत कर ही रहे हैं, हम नए खेलों में भी अपनी छाप छोड रहे हैं। होकी में जिस प्रकार हम अपनी लेगेसी को फिर हासिल कर रहे हैं। उसके लिए मैं दोनों टीमों के प्रयास, उनकी महनर, उनकी मिजाज, उसकी बहुत बहुत सराना करता हूँ। भूरी भूरी प्रसाँशा करता हूँ। पिछली बार की तुलनावे इस बार हमने चार नए खेलों में जीत का नए रास्ता बनाया है। लॉन बाउल्ट से लेकर एटलेटिक्स तक अभूत पुर्व प्रदर्शन रहा है। इस प्रदर्शन से देश में नए खेलों के प्रति, युवाओं का रुजान बहुत बढ़ने वाला है। नए खेलों में हम इसी तरह अपना प्रदर्शन और सुधारते चलना है। मैं देख रहा हूँ, पुराने सारे चेहरे मेरे सामने हैं, सरत हो, केदामभी हो, सिंदू हो, शौरब हो, मिराबाई हो, बजरंग हो, विनेज, साक्षी, आप सभी सीनियर एटलेट्स ने उम्मीद के मुताबिक लीड किया है। हर एक का हसला बुलंद किया है। और वहीं हमारे युवाई एफलेट्स ने तो कमाल ही कर दिया है। गेम्स की सुरुवाद से पहले मेरी जिन युवाई साथियों से बात हुई थी, उन्होंने अपना वादा पूरा निभाया है। जिन्होंने डेबु किया हैं उन्में से 31 साथियों ने मेडल जीते हैं। यह दिखाता है कि आज हमारी युवाई का कांफिडेंस कितना बढ़ रहा है। जब अनुभवी शरण डॉमिनेट करते हैं और अविनाज, प्रेंका और संदीप पहली बार दुनिया के स्ट्रेस्ट एटलिट को तक्कर देते हैं तो नए भारत की स्पिरिट दिखती है। स्पिरिट यह कि हम हर रेस में, हर कंपेटिशन में अड़े हैं, तैयार खड़े हैं, एटलिस के पोडियम पर, एक साथ, दो दो स्थान पर, तिरंगा के हो सलामी देते भारतिये खिलाडियों को, हमने कितनी बार देखा है।